इनके श्यर्मा से अलावा किसी को वोड ना दें, पार्टी बादी बेन आ जाएं, सिरफ उस अपने सहियन से, अपने विवेक से काम लें और सिरफ पंकल श्यर्मा को वोड दें आतिश बाजी का ये शोर, ढोल नगाडे और मिठाई बाटने की ये तस्वीरें, कुछ विजे जलूस जैसी दिखती हैं केशब पुरम वोड नंबर 64 से, कॉंग्रेस के उमीदवार पंकल श्यर्मा ने रवीवार को जब एवन ब्लॉक में पद्यात्रा निकाली, तो उसे देख लग रहा था कि मानो पंकल श्यर्मा का विजे जलूस निकाला जा रहा हो आप देख रहे हैं, रिस्पॉंस सोच से भी बहुत बियॉंड लिमिट्स है और आज पिछले 15 साल की एवन की ब्लॉक में अभी पद्यात्रा कर रहे हैं पिछले 15 साल की पद्यात्रा चल रही है एक आईकॉन माने जाने वाले मेरे साथ में जर्नायल दिंगी चल रहे हैं यहां पर एवन की पूरी काया प्लेट करने वाली एक्स प्रेजिटन मुकेज भादवाची हमारे साथ में यह रहे हैं उतके बाद 6 साल तक एवन को बहुत सुंदर बनाने में केशब पुरं की जनता ने पंकई शर्मा की सामाजिक सेवाओं की सराना करते हुए उन्हें पूरी तरह से समर्थन देते हुए उनकी जीत का एलान कर दिया पंकई शर्मा की जीत ही चेतर की जीत होगी अपने एवन क्या पूरे केशब पुरंबुलाग से पंकई शर्मा को जीताएंगे और एवन और पूरे केशब पुरंबुलाग की जबार नमर 64 की काया कलब करवा लेंगे पंकई शर्मा हमारा छोटा भाई है हम आडलले की पूरी टीम पंकई शर्मा द्वारा केशब पूरम में निकाली गई ये पध्यात्रा अपने में अभूत पूर्व कही जा सकती है क्यूंकि इसमें ना सर्फ एक भारी जन सहलाब देखने को मिला बलकि लोगों का ऐसा समर्थन रहा कि 42 जगाओं पर स्वागत और खाने के पंडाल लगाए गए इतना ही नहीं इस जन संपक यात्रा का स्वागत करते हुए यहां की जनता ने कहीं सो किलो फूलों की बरसात की इसका सबसे दिल्चस्प पहलू यह रहा कि डेड़ घंटे की रैली साड़े तीन घंटों तक चली ऐसे में आप पंकश शर्मा के बढ़ते जन समर्थन का अंदादा सहज ही लगा सकते हैं कैमरामें शिवानी और आफताप के दाथ अमित मलोत्रा FNI News Bureau